Hammid khan संचयन भाग एक, हिंदी, एस के Pottetcat. सवालों के जवाब। बोध प्रश्न पहला, लेखक का परिचय Hammid khan से किन परिस्थितियों में हुआ? उत्तर, गर्मियों में लेखक तक्षशिला के खंडहर देखने गया था। गर्मी के कारण लेखक को भूख प्यास से बुरा हाल हो रहा था। खाने की तलाश में वह रेलवे स्टेशन से आगे बसे गांव की ओर चल गया। वहां तंग और गंदी गलियों से भरा बाजार था। वहां पर खाने पीने का कोई होटल या दुकान नहीं दिखाई दे रही थी और लेखक भूख प्यास से परेशान था। तभी एक दुकान पर रोटियां सेकी जा रही थीं, जिसकी खुशबू से लेखक की भूख और बढ़ गई। वह दुकान में चला गया और खाने के लिए मांगा। वहीं Hammid khan से परिचय हुआ। दो, काश मैं अपने मुल्क में आकर यह सब अपनी आंखों से देख सकता। हामिद ने ऐसा क्यों कहा? उत्तर, Hammid khan को पता चला कि लेखक हिंदू है तो उसने पूछा कि क्या वह मुसलमानी होटल में खाएंगे? तब लेखक ने बताया कि हिंदुस्तान में हिंदू मुसलमान में कोई भेद नहीं होते हैं। अच्छा पुलाव खाने के लिए वह मुसलमानी होटल में ही जाते हैं। वहां हिंदू मुसलमानों के बीच दंगे नहीं होते, सब बराबर हैं। हामिद को एकदम विश्वास नहीं हुआ क्योंकि उसके यहाँ ऐसा नहीं था। वह यह सब अपनी आंखों से देखना चाहता था, इसलिए उसने उपयुक्त कथन को कहा। तीसरा, हामिद को लेखक की किन बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था? उत्तर, लेखक ने हामिद को कहा कि वह बढ़िया खाना खाने मुसलमानी होटल में जाते हैं। वहां हिंदू मुसलमान में कोई फर्क नहीं किया जाता है, सभी प्रेम और सद्भाव से रहते हैं। हिंदू मुसलमान दंगे भी ना हो के बराबर होते हैं। लेखक की इन सब बातों पर उसे विश्वास नहीं हो रहा था। चौथा, Hammid khan ने खाने का पैसा लेने से इनकार क्यों किया? उत्तर, Hammid khan ने लेखक को मेहमान माना था। उसे गर्व था कि एक हिंदू ने उसके होटल का खाना खाया था, इसलिए उसने खाना खाने के पैसे लेने से इनकार किया। पांचवा, मालाबार में हिंदू मुसलमानों के परस्पर संबंधों को अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, मालाबार में हिंदू मुसलमान मिलकर रहते हैं, उनमें आपसी दंगे भी नहीं होते हैं। दोनों के धर्मों में कोई भेदभाव नहीं होता है। बढ़िया खाना खाने के लिए हिंदू भी मुसलमानी होटल में खाने जाते हैं। वहां आपसी मेलजोल का माहौल है। मुसलमानों ने द्वारा भारत में स्थापित पहली मस्जिद भी इसी राज्य के कोंडुगुल्लर नाम नामक स्थान पर है। छठा, तक्षशिला में आगजनी की खबर पढ़कर लेखक के मन में कौन सा विचार कौंधा? इससे लेखक के स्वभाव की किस विशेषता का परिचय मिलता है? उत्तर, तक्षशिला में आगजनी की खबर पढ़कर लेखक के मन में Hammid khan का विचार कौंधा, जिसके होटल में उसने तक्षशिला भ्रमण के दौरान खाना खाया था। इससे लेखक के धार्मिक सहिष्णुता, हमदर्दी जैसे स्वभाव की विशेषता का परिचय मिलता है।
If you like the video, don't forget to press the like button and subscribe the channel for more videos. Thank you.